पाही पाही चलनली आली पाही पाही चलनली आली सुनी साप जोदीना अति भलकीना साप जोदीना अति भलकीना साथ जागी ना आती भलकी ना आके ना फैरु प्रह में बारा सेखो भरिलो चल हरी भवंो चल भरिलो चल हरी आती है लाब चल कर जाओ सेखो भरिलो चल हरी भरिलो चल भरिलो चल भर पंग वार जागी ना आती नमागव वर्याना पद कमल परागा उरत्य अलुरागा मममन मधुब करे भाला यही पद सुन करिता परम सुनी का जगत भई जीवतीत जरी जगत भई जीवतीत जरी वई पद पंत ज़ए पूदा जयाजगम तेर जरे उश्कर पाल हरे रफाजी जरे उपुदाल तेरी भाज तिल्हारी गो पम नारी बारि बार हरी जर्ण परे तो सिमने भावा, तो बरिपावा, पद्लों के अदर्द भरे आगे पद्लों के अदर्द भरे अच प्रबुदी अबंद हरी, पारण रहित द्या केते हैं कि नहारा है इस्क ना दुनिया तकी है हवा चल रही है दिये जल रहे है और सुकू ही सुकू है खुसी ही खुसी है तिरा गम सलामत मुझे क्या कमी दियाओं के बदले मकाँ जल रहे हैं लगता है मन्जिल करीबा भगवान ने अहिल्या को तारा अहिल्या का प्राकट हुआ अहिल्या ने का प्रभू आपने मुझे दीन पर क्रिपा करी ये जरूर प्रारब्द का प्रभाव होगा मैं तो ये मानता हूँ कि मुनी स्राप जो दीना आती भल कीना मेरे पती ने मुझे जो स्राप दिया वो अच्छा ही था क्योंकि अगर मेरे पती ने मुझे स्राप नहीं दिया होता मैं पत्थर की सिला नहीं बनी होती तो आज रगुवीर की चरण की रज पाके मैं बेगुठ नहीं जाती घर में कहके देख लो जी जरा सी कोई बात हो जाए तो जरती आकास एक जगा हो जाए अब विश्वामित्र जी ने सभी कलाओं से राम और लक्षमन को पूर कर दिया है बैट करके जगत कल्याण के बारे में सूच रहे हैं परमात्मा स्रीहरी के अचानक जनकपुर से एक पत्त्र का आई है पूर्व समय की एक बिवस्ता थी है जी कि कोई भी सुवकारी अगर करना है तो पहले गुरु के द्वार पे निवंत्रन भेजते थे थे ना अब तो पहले सुसरान में भेजते हैं लोग महराष्ठा में इधर नहीं महराष्ठ के लोग ऐसा करते हैं यहां के लोग तो बहुत अच्छे सबसे पहले गुरु के द्वार पे पत्रिका बेजी जाती थी महराजा जनक की सुपुत्री पहले प्रसंग में बताया है मैंने कि आज इसकती जगत जन्नी जगदंगबा है स्वयम जानकी के सरूप में उतरीत है जनक पुर की एक स्वक्षता कर रही है गर की सफाई कर रही है वहाँ एक सी उधनुष रखा हुआ है जिसे कोई हिला भी नहीं सकता और जानकी जी ने गर की सफाई करते करते उठा के एक तरफ रख दिया है महराज जनक को जब पता लगता है तो कहते हैं भई एक प्रवस्ता है एक ब्यवस्ता है समाज की यगर हमारी लड़की बार्मी पास है तो उससे ज़्यादा है जो केशन वाला बच्चा हम ढूड़ते हैं क्योंकि फिर बात बिगड़ जाएगी न यहाँ पर भी माराज जनक नहीं देखा कि मेरी कन्या में जितना बल है जितनी सक्ति है इसी से ज़्यादा सक्ति वाले बालक से मैं इसका विवा करूँगा अब जानकी ने उससे हटाया है तो जो धनुष को तोड़ देगा उससे विवा होगा बंजन कर देगा उससे उसका विवा होगा संकल्प ले लिया पूर्व समय में तो संकल्प लेते थे लोग कि ये कारिकर के ही रहूंगा कि मैं मेरी पुत्री का विवाह उस राजकुमार से करूंगा जो इस सिव के धनुष को तोड़ देगा भंजन कर देगा और इसके लिए सारे देश के राजाओं को निवता दिया गया है पर तीन जगह नहीं बेजा गया सब को निवता दिया लेकिन तीन घर में निवता नहीं दिया है न वो हमें अच्छे नहीं लगते वो बेठे रहते, ऐसा ऐसा लोग बोलते हैं, लेकिन यहां तीन जगह निवता नहीं गया, और तीन हो बड़े महात्युकी चीज है। सबसे पहले निवता उसी घर में नहीं दिया, जहां जनक की चारू बेटियां ब्यांके गई है। अजुद्या में महाराज जनक जी ने पत्रिका नहीं भेजी थी, ना रावन को भेजा था, क्यों तो वारी बाबा, ऐसा ही कुछ है, ना बानासुर को भेजा था। लेकिन नहीं देख लिजे कि जिसके घर में पत्रिका ही नहीं भेजी, लोगों ने ऐसा तिरह स्कृत किया, उसी के घर में ब्याह के चारों लक्षमी बनके आ गई है। गुरू के कृपा होती है महाराज। लेकिन वहीं सब्द था वहां कि आप मेरे प्राणनाथ हो, आज से दोनों बेटा मैं आपको दे रहा हो विश्वामित्र, आज से ही तुम ही इनके पिता हो। आजद्या में पत्रिका गई ही नहीं है, स्वेंबर में आने के लिए, मंत्रन के लिए, आवद में कहां बेजी गई है पत्रिका। लकिन चारों लड़किया ब्याह के आजद्या में गई, अभी भी आजद्या वाले मित्रावालों से वही रिस्ता लगाते हैं। मिठ्रा वाले और जद्ध्या वालों का वही रिस्ताएं जी अभी भी मानते हूँ कहां के जद्ध्या के वही आप कहां के बले मिठ्रा के वह हो तब तो आप हमारे वो लगते हैं दूलन के भाई पत्र का आई है भगवान राम को और लक्षमर को लेके महराज जनक के अहां चले हैं विष्वामित्र अब किसी के साथ बाबा के साथ अगर बेटा बेटी नजर आ जाए तो दुनिया बहुत सवाल उठाती है लोगों को ऐसा लगता है कि प्रश्णी एक जगह उठता है जनक पुर्वे जैसे ही विष्वामित्र जी ने कदम रखा है प्रश्णों का सिलसिला चानू हो जाता है माराज ये कौन है ये आपके पास जो दोनों बालक है किसके है इतने चोटे चोटे बच्चों को कोई माबाप अपने से दूर कर नहीं सकता और अगर ये आपके पास है तो ये कौन है दाल काली है या दाल में काला है आप बताओ, प्रमाण दो पुठा है न माराच मैं नहीं बोल रहे हैं और उन्हें प्रमारित किया है पंक्तियात करो आप के दो दसरत के धोटा बाल मरालनी के कल जो बिस्वामित्र ने कहा कि ये दोनों दसरत के पुत्र है बाल मरालनी के कल जोटा जिनोंने बच्पन में ही ताड़का जैसी राक्षसी को मार दिया जिनोंने बच्पन में ही मारीच को बिना फन के बान से ही अब भगवान फर भी लगा सकते थे ना यहां देहन देना फन मतलब वो नुकीला भाग बान के उपर जो नुकीला भाग होता उसको फन कहते हैं भगवान फन लगा के भी मारीच को मार सकते थे लेकिन फन क्यों नहीं लगाया थे क्योंकि पहली बार दंड नहीं देना चाहिए मृत्यु दंड नहीं देना चाहिए किसी को थोड़ा सा दंड दो उसको, फिर और थोड़ा सा दो, फिर नहीं माने तुस्तिर के बाद तब फन लगाना चाहिए बगवान को मारना ही था, तो फन लगा कर मार देते ही बार हर हर महादे हो जाता है पर बिना फन का बाद मारा है, क्योंकि जो व्यक्ति गलत करें उसे सीधे मृत्य दंट नहीं देना चाहिए सव योजन दूर बेज दिया था ना, कितनी दूर? सव योजन दूर, तेरी सीमा कतम हो गई, अब वहाँ नहीं आएगा था